दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे ignou के वाइस चांसलर professor Nageswara Rao ji की तरफ से एक इंटरव्यू दिया गया है और इसमें असाइनमेंट, EXAM, आपका DEGREE, मार्कशीट, हर चीज के बारे में काफी इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है। तो इसमें क्या-क्या उनकी तरफ से बताया गया है, तो वो आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तुरंत ही, और आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। आप नीरज पब्लिकेशन की गाइड खरीद सकते हैं मेरे दिए हुए लिंक से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं एक एक करके हर टॉपिक के ऊपर उनकी तरफ से क्या कहा गया है। सबसे पहले उनसे पूछा गया, ignou से पढ़ाई कर रहे जो दिल्ली समेत अन्य राज्य के छात्र हैं, उनका सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो ये है कि उनका ना तो RESULT टाइम पर आता है और ना ही मार्कशीट भी देर से जारी की जाती है। तो हर स्टूडेंट की समस्या है कि RESULT भी देर से आता है और मार्कशीट जो है फिर वो भी लेट होती है। उस पर कहा गया कि ऐसा नहीं है, इस समय ऐसा नहीं है, छात्र समय पर असाइनमेंट जमा नहीं कर पाते हैं और फिर कहते हैं परिणाम आ जाए। यानी कि उनकी तरफ से कहा गया कि असाइनमेंट जो है टाइम पर ना सबमिट करने की वजह से उनका परिणाम जो है, उनका RESULT जो है उसमें लेट होता है। असाइनमेंट ऐसा होता है कि छात्र किताब पढ़े तो आराम से कर ले, यानी कि, अ, जो ignou की बुक्स हैं उसके आधार पर आपका असाइनमेंट होता है और ignou की बुक्स पढ़कर आप असाइनमेंट्स को आसानी से लिख देते हैं। छात्रों को पता ही नहीं होता है कि असाइनमेंट जमा करना होता है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि जो आखिरी समय में असाइनमेंट सबमिट करते हैं। जैसे आप जानते हैं कि अभी भी 30 नवंबर 2022 लास्ट डेट है और काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो कि अब इस लास्ट डेट के भी आखिरी हफ्ते में अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करेंगे। आप जितनी जल्दी अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर देंगे उतना ज़्यादा टाइम आपको EXAM की तैयारी में भी मिलता है और आपका जो असाइनमेंट है वो भी चेक जल्दी हो जाता है। इस तरीके से कहने का प्रयास है। उसी तरीके से छात्र प्रैक्टिकल और थ्योरी EXAM जो है वो भी समय पर नहीं देते हैं और सोचते हैं कि बस DEGREE आ जाए। यानी कि वो कह रहे हैं कि उनकी तरफ से कहा गया कि छात्रों की गलती है, स्टूडेंट्स की गलती है कि वो टाइम पर प्रैक्टिकल्स नहीं देते या टाइम पर थ्योरी एग्जाम्स नहीं देते या असाइनमेंट सबमिट नहीं करते हैं और इसकी वजह से ही उनकी DEGREE जो है वो लेट होती है और इसी वजह से उनका RESULT में भी लेट होता है। कई बार छात्र जब ignou का फॉर्म भरते हैं तो उसमें वे अपने फ़ोन नंबर की जगह जहां से फॉर्म भरा उसी का नंबर अपलोड कर देते हैं। यानी कि वो कह रहे हैं कि कई बार जो स्टूडेंट्स फॉर्म भरते हैं उसमें भी काफ़ी सारे डिफिकल्टीज होती हैं जहाँ पर, अ, स्टूडेंट जो होता है वो अपना फ़ोन नंबर नहीं देते हैं, फ़ोन नंबर की जगह कुछ और जानकारी लिख देते हैं। तो आपको मैंने हमेशा बताया कि जो भी आप फॉर्म भरे ignou में सही सही जानकारी दें, जितनी अच्छी तरीके से आप सही तरीके से जानकारी देंगे उतना आपका ही लाभ होगा। ऐसे में जब ignou इन छात्रों को असाइनमेंट के लिए संपर्क करता है तो उन तक सूचना नहीं पहुंच पाती। इस वजह से असाइनमेंट के लिए जब भी वो किसी भी तरीके की कोई भी सूचना आप तक पहुंचाना चाहते हैं, कोई नोटिस आप तक पहुंचाना चाहते हैं, कोई इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहते हैं तो वो नहीं पहुंच पाती। ignou इन छात्रों का नंबर जुटाकर उन्हें अपडेट कर रहा है और सीधा उन तक पहुंचने का प्रयास कर रहा है। ignou में रोजाना दस हजार शिकायतें आती हैं, जिनमें से नौ हजार शिकायतों का रोजाना निपटारा भी किया जाता है।
दिल्ली में ignou का मुख्यालय है, ignou का मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर है। उसकी बाद भी दिल्ली एनसीआर के ज़्यादातर छात्र जो होते हैं वो कुरुक्षेत्र और हरियाणा के जो ओपन यूनिवर्सिटीज हैं उनमें पढ़ते हैं। इसका क्या कारण है? उनकी तरफ से कहा गया कि पारिवारिक कारण भी हो सकता है और ऐसा मुझे ऐसा नहीं लगता कि दिल्ली का अधिकतर छात्र दूसरे राज्यों में दूरस्थ शिक्षा केंद्र में दाखिले होते हैं। जुलाई 2022 के सत्र में दिल्ली एनसीआर के चारों केंद्रों को मिलाकर एक लाख तैंतीस हजार छात्रों ने दिल्ली एनसीआर से नया एडमिशन लिया है। दिल्ली में नौकरी करने के साथ ही दूरस्थ शिक्षा ओपन एजुकेशन जिसको कहा जाता है से DEGREE हासिल करना एक बेहतर विकल्प है, एक अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद देश में मुफ्त और दूरस्थ शिक्षा की उत्पत्ति को आप कैसे देखते हैं? जो ओपन एजुकेशन है उससे काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि अब तक एजुकेशन से दूर होते थे। इसके बारे में मैंने भी आपको बताया है कि क्या होता है कि अब बाकी यूनिवर्सिटीज जो होती है उनमें मेरिट का सिस्टम है, जिसके ज़्यादा मार्क्स हैं उसको एडमिशन मिल जाता है और बाकी को नहीं मिल पाता। लेकिन ignou में क्या है कि आपके कम मार्क्स भी आए हैं अगर बारहवीं में, तब भी आप ignou के अंदर DEGREE कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। इससे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को फ़ायदा मिला है और उनको अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन मिलने में भी राहत मिली है। निजी कंपनियों की ओर से अक्सर ignou से मिलने वाली दूरस्थ शिक्षा की DEGREE पारंपरिक विद्यालयों के नियमित DEGREE में कम आंकी जाती है। यह तथ्य कितना सही है? ये एक काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि प्राइवेट जो कंपनीज होती हैं वो ignou की DEGREE को वो वैल्यू नहीं देती जो कि बाकी रेगुलर यूनिवर्सिटीज को दी जाती है। उस पर क्या कहा गया है? सरकारी आंकड़ों के अनुसार 2020 में एक अधिनियम बना है, 2020 में एक नया रूल आया है जिसमें साफ कहा गया है कि दोनों डिग्रियां बराबर है, यानी कि ignou की DEGREE और जो रेगुलर यूनिवर्सिटी से की हुई DEGREE है दोनों बराबर है। उसके पहले सरकार की ओर से यह नहीं था। अब तो सरकार साफ साफ कह रही है कि चाहे मुफ्त हो या दूरस्थ हो, यानी कि ओपन यूनिवर्सिटी हो या डिस्टेंस एजुकेशन हो, ऑनलाइन हो या पारंपरिक हो, यानी कि ऑनलाइन एजुकेशन हो या फिर रेगुलर एजुकेशन हो, ट्रेडिशनल एजुकेशन हो, तीनों डिग्रियां बराबर है। और मैं भी यही कहूंगा, वाइस चांसलर कह रहे हैं कि ignou यूजीसी और एआईसीटी दोनों से मान्यता प्राप्त है, यानी कि ignou को मान्यता यूजीसी से मिली हुई है और एआईसीटीई से भी मिली हुई है और एनएसी की तरफ से ए ग्रेड प्राप्त हुआ है। जहां तक कम आंकने वाली बात है कि एमबीए में दो साल पहले तक तीन हजार बच्चे थे, आज अट्ठारह हजार बच्चे हैं। तो वो बता रहे हैं कि एमबीए में अट्ठारह हजार बच्चे जो है ignou में इस समय एमबीए कर रहे हैं। इसी तरीके से एमसीए में भी संख्या बढ़ी है। अब लोग ignou की प्राप्त DEGREE को भी पारंपरिक विश्वविद्यालयों की DEGREE के बराबर ही मानते हैं, यानी कि ignou की DEGREE जो है वो किसी भी रेगुलर यूनिवर्सिटी की DEGREE के बराबर है बिल्कुल। क्या ये आज की जरूरतों को पूरा करेंगे? ignou बेहतर तरीके से पाठ्यक्रम के साथ कौशल को जोड़ रहा है, यानी कि ignou इस तरीके के कोर्सेज लेकर आ, आ रहा है जिसमें ना सिर्फ कंटेंट हो, ना सिर्फ पढ़ाई किया जा रही हो बुक के जरिए, बल्कि उसमें स्किल्स डेवलपमेंट भी इस्तेमाल हो। परंपरागत विश्वविद्यालय यानी कि जो रेगुलर यूनिवर्सिटीज हैं उनमें इस तरीके की पढ़ाई जो होती है वो नहीं हो पाती।
IGNOU की ओर से चलाए जा रहे कौशल पाठ्यक्रम क्या बाजार की जरूरतों को पूरा करते हैं? आज की जरूरतों को क्या IGNOU के जो कोर्सेज हैं वो पूरा कर पा रहे हैं? तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम भी इस दिशा में प्रयासरत है और पंद्रह हजार पॉलिटेक्निक जो ठीक से काम नहीं कर रहे हैं उनको उच्च शिक्षा जो है देने का काम कर रहे हैं इस समय। इस समय IGNOU में एक हजार पॉलिटेक्निक जो है वो IGNOU से जुड़े हुए हैं और हमारी योजना ये है कि IGNOU का जो दाखिला परीक्षा और कौशल विकास का केंद्र भी उनके लिए बने, जिससे स्टूडेंट जो है वो आगे और अच्छी एजुकेशन ले पाएँ। तो IGNOU ने, IGNOU के जो वाइस चांसलर थे उन्होंने इस इंटरव्यू में असाइनमेंट के ऊपर बात की, उसके बाद आपकी DEGREE के ऊपर बात की, RESULT के ऊपर बात की, प्रैक्टिकल्स के ऊपर बात की और आपकी जो IGNOU की यूनिवर्सिटी की DEGREE है वो रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ के बराबर है उसके ऊपर भी बात की। काफ़ी सारी जानकारी उन्होंने इसके ऊपर दी। अगर आप ये पूरा का पूरा आर्टिकल पढ़ना चाहते हैं तो मैंने ये पीडीएफ के फॉर्मेट में अपने टेलीग्राम चैनल पर सेव कर दिया है, वहां पर से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।